नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Singhkori Education यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है अजय शर्मा और आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं क्लास टेंथ राजस्थान बोर्ड के maths के लिए। हम यहाँ पे स्टार्ट कर चुके थे 16.1 को, ऑलरेडी हम वन टू फोर क्वेश्चन कर चुके हैं दोस्तों। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं पांचवें क्वेश्चन से। तो जिसको भी प्रॉब्लम हो वो जाके वन टू फोर क्वेश्चन को चेक कर सकता है। किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम यहाँ पे surface area and volume chapter number 16 में आपको नहीं होने वाली है। हम सारी चीज़ें यहाँ पे कवर करवा रहे हैं। तो जल्दी से जाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और स्टार्ट करते क्वेश्चन को मेरे साथ के साथ सॉल्व करते जाइएगा। चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपका है, यहाँ पे पांचवा क्वेश्चन जो ले रहा हूं मैं यहाँ पे इस क्लास के लिए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आपका है वो है back a box without lid is made by the wood by the thickness 3 centimetre and its outer length is 146 centimetre, breadth आपको दी हुई है 116, हाइट आपको दे रखी है 83। तो find the cost of painting the internal surface of the box at the rate of rupees 2 पर 1000 स्क्वायर सेंटीमीटर। एक बॉक्स दिया हुआ है, उस बॉक्स को आपको अंदर से पेंट करना है, इंटरनल पेंट करना है और जो भी डायमेंशंस दी रखी है आपको वो सारी की सारी कहाँ दे रखी है, आउटर की दे रखी है। पहले आउटर से इंटरनल की डायमेंशन हमें निकालनी पड़ेगी दोस्तों। तो क्वेश्चन आप समझ गए होंगे, हिंदी में सारा कुछ लिखा हुआ है, उसके अंदर की ओर पेंट कराने का खर्च आपको बताना है और आपको बाहरी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई आपको दी हुई है। तो कैसे ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे दोस्तों, जल्दी से चेक कर लीजिए फटाफट से ऐसे क्वेश्चन को किस तरीके से हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे लेंथ दे रखी है आउटर की। सबसे पहले आउटर को लिख रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पे आउटर जो लेंथ है आपका वो दे रखा है दोस्तों, कितना दे रखा है, 146 सेंटीमीटर दे रखा है। सबसे पहले कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करिएगा। सबसे पहले यहाँ पे आप देखें तो आपको एक एल और बी और एच दे रखा है। इसका मतलब क्या है दोस्तों, ये एक तरह का क्या है, cuboid है। अब cuboid में भी क्या हो रहा है दोस्तों, ऊपर वाला जो पार्ट है वो क्या है हमारा ढक्कन है और वो किसका, वुड का ढक्कन यहाँ पे बनाया हुआ है, ठीक है। उसका थिकनेस यहाँ पे दे रखा है, तो मतलब ऊपर वाला पार्ट आपका है ही नहीं। एक्चुअल में क्या है आपका ऊपर वाला पार्ट जो है वो है ही नहीं, ढक्कन है ही नहीं। तो यहाँ पे अगर आपको बोला गया कि उसको ढक्कन को विदाउट लीड आपको बताना, is made by the wood of thickness 3 centimetre, is outer length is 146 centimetre, breadth आपको दे रखी है, हाइट आपको दे रखी है। तो ऊपर वाले पार्ट को तो आप पेंट करेंगे ही नहीं। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आप नीचे वाला जो पार्ट है बॉक्स का, यहाँ पे बेस है, उसको पेंट करेंगे और चारों के चारों वॉल्स को पेंट करने वाले हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो इसका लेंथ दे रखा है आपको 146 सेंटीमीटर और आपको इसका बी दे रखा है, मतलब ब्रेथ दे रखा है आपको कितना दे रखा है 116 सेंटीमीटर और आगे आपको यहाँ पे गिवन है हाइट आपको दे रखा है यहाँ पे 83 सेंटीमीटर, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको यहाँ पे सारी चीजें गिवन है तो ये आउटर है, तो आपको पहले क्या निकालना पड़ेगा, इनर निकालना पड़ेगा दोस्तों, अंदर वाला जो है वो निकालना पड़ेगा। इंटरनल के लिए हमें इंटरनल सारी डायमेंशन चाहिए, इंटरनल वाली पार्ट के अंदर हमें क्या चाहिए, लेंथ चाहिए और हमें यहाँ पे बी चाहिए और उसका एच चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यही है दोस्तों, उसके बाद तो सारा कुछ आसान है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए इंटरनल का कैसे हम यहाँ पे सोचेंगे। अगर यहाँ पे आउटर की दे रखी है 146, आप देखें अगर आउटर लेंथ जो है वो 146 दे रखी है तो आप देखेंगे दोनों साइड से, अगर आप एक रूम को अज्यूम करें, एक बॉक्स अज्यूम करें, तो दोनों साइड से थिकनेस कितना है, 3 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर। तो इंटरनल आने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा दोस्तों, माइनस करना पड़ेगा। और अगर एक्सटर्नल जाना होता, बाहरी सतह पे को अगर आप पेंट कराने की बात करते, इंटरनल से इंटरनल आपको गिवन होता तो उस थिकनेस को आप एड ऑन कर देते। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम इंटरनल की तरफ आ रहे हैं आउटर के से, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, उसको क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। एक साइड का थ्री और एक साइड का थ्री, दोनों को क्लब कर दिया, थ्री प्लस थ्री हो गया, तीन और तीन छह हो गया, उसको माइनस कर दिया यहाँ पे। तो हमारे पास कितना आ गया दोस्तों, वन फोर्टी सेंटीमीटर आ गया। ये आ गया हमारा इंटरनल वाला मामला आ गया। अब देखिए यहाँ पे वन वन सिक्स के लिए चेक कर लेते हैं, वहां पे भी आप देखेंगे कि थ्री प्लस थ्री होगा, ये और नो। दोनों साइड आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों देखो आमने सामने की जो वॉल्स होती है वो और आमने सामने की जो वॉल होती है वो, वो दोनों चीजें आपको चेक करनी पड़ेगी, तब जाके आप यहाँ पे, यहाँ पे भी क्या माइनस करने वाले हैं, थ्री प्लस थ्री को माइनस करने वाले हैं, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे वन वन जीरो सेंटीमीटर आ जाएगा। देखो इसको फील करने की जरूरत है, इसको समझने की जरूरत है कैसे थिकनेस को यहाँ पे माइनस करके अंदर की साइड में आ रहे हैं, जिससे कि हमें पता लग जाए कि एल क्या है और बी क्या है। एल और बी में ही चेंजेस होंगे दोस्तों, एच में एक ही साइड से चेंज होगा कि ऊपर तो यहाँ पे ढक्कन आ गया तो वो तो यहाँ पे ओपन है आपको पता है, तो एक ही साइड से होगा तो क्या हो गया दोस्तों यहाँ पे 83 माइनस थ्री मतलब कितना हो गया, 80 सेंटीमीटर हो गया। तो ये हमारी सारी की सारी डायमेंशन आ चुकी हैं दोस्तों, इंटरनल डायमेंशन आ चुकी हैं, 80 सेंटीमीटर, 110 सेंटीमीटर, 140 सेंटीमीटर, ठीक है। अब आपको आगे बोला गया कि find the cost of the painting the internal surface. सबसे पहले अपन क्या करेंगे दोस्तों, इसका अपन क्या निकाल लेंगे, एरिया निकाल लेंगे। लेकिन एरिया में भी हमें लॉजिकली सोचना पड़ेगा कि ऊपर वाला ढक्कन नहीं है, ऊपर वाला ढक्कन अगर नहीं है तो किस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं वो देखिएगा। मैंने बताया भी था आपको कि अगर कर्व्ड Surface Area निकालना हो, टोटल नहीं निकालना हो, चारों वॉल्स का निकालना हो, तो किस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो अगर बात करूं मैं टोटल एरिया की, अंदर वाले पार्ट की बात करूं टोटल एरिया, और आप इंटरनल लिख सकते हैं ब्रैकेट के अंदर, जिससे आपको क्या हो जाए, क्लियर हो जाए, अंदर की बात हो रही है यहाँ पे, इंटरनल बात हो रही है। तो यहाँ पे आप देखेंगे टू इंटू क्या हो जाएगा, एल प्लस बी, और साथ में कौन आ जाएगा आपका इंटू एच होता है। ये हमारा फॉर्मूला होता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप इंटरनल की बात करेंगे, अगर आप चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं इसको, ये पूरा, ये वाला जो पूरा पार्ट है हमारा, ये तो हो गया हमारा अगर चारों वॉल्स के लिए, किसके लिए हो गया, चारों वॉल्स के लिए हो गया। इसमें हमें क्या ऐड करना पड़ेगा दोस्तों, एल इंटू बी को और ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि हमें यहाँ पे सतह जो है हमारा बेस जो आधार है उसको भी यहाँ पे पेंट करना है, क्योंकि बॉक्स हम पेंट कर रहे हैं, रूम को हम पेंट नहीं कर रहे हैं। किसको पेंट कर रहे हैं, बॉक्स को कर रहे हैं। तो बॉक्स में ऊपर वाला जो पार्ट है आपका वुड वाला, उसको आप ड्रॉप कर देंगे, और नीचे वाला जो पार्ट है आधार जो आपका बेस है उसको यहाँ पे ले लेंगे। तो अब यहाँ पे वैल्यूज को पुट कर रहा हूँ दोस्तों। नई वाली जो वैल्यूज आई मेरी इंटरनल के लिए वो थी हमारे पास वन फोर्टी, टू इंटू क्या आया, चेक कर लो एक बार, टू इंटू क्या आया दोस्तों हमारे पास, यहाँ पे एल प्लस बी आया, टू इंटू एल हमारे पास ये आ गया, और यहाँ पे एच से मल्टीप्लाई कर दिया गया इसको। तो यहाँ पे देखें एल का वैल्यू है हमारे पास सीधा सीधा जो हमारा इंटरनल आया था 140 प्लस बी का जो वैल्यू आया था वो आया था दोस्तों मेरा 110 इंटू एच का जो वैल्यू था दोस्तों वो है हमारे पास 80, ठीक है। और यहाँ पे एल इंटू बी मतलब कितना हो गया 140 इंटू क्या हो जाएगा 110 हो जाएगा। देखो यहाँ पे मैं हर एक चीज को मेंशन करते जा रहा हूँ, पूरा एरिया एक बार आ गया इंटरनल का, तभी तो पेंट कराने का आपको खर्चा मिलेगा। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे चेक करेंगे तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों मेरे पास जीरो, ये हो गया मेरे पास फाइव और ये कितना हो गया टू, तो ये हो गया मेरे पास two fifty, two fifty into eighty और यहाँ पे क्या है दोस्तों ये टू मेरे पास है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखें इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा आप जीरो जीरो हमेशा ऐसे करें कि दो जीरो लगे हुए हैं तो दोनों जीरो को पहले लिख लें। उसके बाद इलेवन को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर और ये फोर चला गया, इलेवन वन जा इलेवन और कितना हो गया यहाँ पे, ये हमारे पास फिफ्टीन हो गया, तो पंद्रह हज़ार चार सौ आपका यहाँ से आ गया। अगर आप देखें तो ये हो गया हमारा पाँच सौ और पाँच सौ को अगर एटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट फाइव ज़ा फोर्टी आ जाएगा और तीन जीरो ऑलरेडी है तो यहाँ पे तीन जीरो हम लगा देंगे। और यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, पंद्रह हज़ार चार सौ से हम इसको एड ऑन कर देंगे क्योंकि ये हमारे पास चलता हुआ आ रहा है। तो अब ये प्लस करेंगे, प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, मेरे पास यहाँ पे ये आ जाएगा, यहाँ पे कितना आ गया मेरे पास, ये आ गया, इसको देखो यहाँ पे जीरो जीरो दो जीरो है तो दोनों जीरो लगा दिया, यहाँ पे चार आ गया, यहाँ पे हमारे पास पाँच आ गया और ये कितना हो गया हमारा फाइव हो गया। तो फाइव फाइव फोर हंड्रेड हमारा क्या हो गया, टोटल एरिया आ गया दोस्तों। तो पचपन हज़ार चार सौ क्या आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा क्या आ गया, इंटरनल पार्ट का एरिया आ गया। अब हमें पेंट करवाना है, उसके लिए हमें खर्चा यहाँ पे दिया हुआ है कितना है, दो रुपये प्रति एक हज़ार वर्ग सेंटीमीटर। या मैं बात करूँ आपको जो at the rate of rupees two पर वन थाउजेंड स्क्वायर सेंटीमीटर आपको दिया हुआ है। ऐसे अगर हमें पेंट करवाना हो अंदर तो किस तरीके से हमें रेट बताई गई, हम जब भी किसी से काम पेंट करवाने वाले के पास गए तो उसने बताया कि आपको क्या करना है, वन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर जो है उसका कितना चार्ज करूंगा, दो रुपये चार्ज करूंगा। कितना चार्ज करूंगा, रुपीज टू चार्ज करूंगा पेंट करने का, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मान लीजिए एक सेंटीमीटर स्क्वायर का कितना चार्ज कर लेगा वो, टू अपॉन कितना आ जाएगा दोस्तों, एक हज़ार आ जाएगा, एक हज़ार को नीचे ले आया मैं। अब यहाँ पे हमारे पास टोटल कितना आया एरिया, पचपन हज़ार चार सौ सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए कितना खर्चा आएगा, सीधा सीधा टू अपॉन वन थाउजेंड के साथ किसको मल्टीप्लाई कर दूंगा, फिफ्टी फाइव फोर हंड्रेड को मल्टीप्लाई कर दूंगा, या दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो गए, टू फाइव ज़ा टेन हो गया। अब आप यहाँ पे पाँच पाँच चार जो है आपका क्या है, फाइव फाइव फोर जो है उसको किससे डिवाइड कर देंगे, फाइव से डिवाइड कर देंगे, तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, इसको अगर सॉल्व करें तो जीरो आ जाएगा, पॉइंट एट जीरो आपका one one zero point eight zero आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों। इतना पैसा आपको इंटरनल पार्ट को पेंट कराने के लिए देना पड़ेगा। तो ये पूरा का पूरा क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, राजस्थान बोर्ड में बहुत बार पूछा जा चुका है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। वापस से रिवाइज करा देता हूँ। सबसे पहले क्या किया मैंने, साइड्स को यहाँ पे देखा, साइड में क्या क्या कम हुआ इंटरनल पार्ट के लिए वो बताया। उसके बाद जब साइड आ गई एल बी एच, उसके बाद मैंने क्या किया दोस्तों, उसका इंटरनल एरिया निकाला, total surface area मैंने यहाँ पे निकाल लिया इंटरनल पार्ट का, वो मेरा आया फिफ्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड। उसके बाद मैंने यहाँ पे क्या किया दोस्तों, मुझे गिवन था one thousand centimetre square rupees two के हिसाब से, तो वन सेंटीमीटर स्क्वायर के हिसाब से कितना हो गया टू अपॉन वन थाउजेंड, और यहाँ पे इतने सेंटीमीटर स्क्वायर के हिसाब से कितना हो गया मल्टीप्लाई कर दिया, तो फाइनल आंसर क्या आ गया दोस्तों मेरा, ये मेरा फाइनल आंसर आ गया one one zero point eight zero rupees जो है टोटल यहाँ पे खर्च होगा। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा दोस्तों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सिक्स क्वेश्चन है सिक्सटीन पॉइंट वन का, उसको डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या होगा, किस क्या क्या चीज़ें करने वाले हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के ऊपर, ये रहा।
अब तो यहाँ पे अगर आप देखें तो सिक्स क्वेश्चन है, the sum of length breadth and height आपको दिया हुआ है cuboid का 19 सेंटीमीटर है and length of its diagonal is 11 centimetre. तो find the total surface area of the cuboid आपसे पूछा गया। हिंदी में बात करूँ तो एक घनाभ की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई आपको उसका योग जो है वो 19 सेंटीमीटर दिया हुआ है और साथ में विकर्ण की लंबाई 11 सेंटीमीटर है और घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल आपसे पूछा गया है। ये क्वेश्चन का तरीका हो गया, ये डेटा हमें गिवन है, इस चीज को हम यहाँ पे मेंशन करने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को फटाफट से। तो अगर आप देखें तो सबसे पहले आपको क्या दिया हुआ है दोस्तों, आपको दिया हुआ है L plus B plus H जो है लंबाई और चौड़ाई और ऊंचाई का योग जो है तीनों का टोटल जो है आपको कितना दे रखा है, 19 सेंटीमीटर दे रखा है। तो पहली इक्वेशन तो ये है। जो भी डेटा गिवन है उसको लिख लो अपने तरीके से आप फटाफट से, और क्वेश्चन कैसे सॉल्व हो रहा है उस कॉन्सेप्ट को समझिएगा। लेंथ ऑफ इट्स डायगोनल आपको दे रखा है। अब मुझे मैंने आपको बताया था कि घनाभ के विकर्ण की लंबाई जो होती है दोस्तों वो होता है under root L square plus B square plus H square होता है, और उसका किस कितना दे रखा है, उसका वैल्यू 11 सेंटीमीटर दे रखा है। तो ये सेकंड इक्वेशन आ गई मेरी। इसको सॉल्व करूंगा, दोनों साइड यहाँ पे स्क्वायर कर दूं तो यहाँ पे बचेगा L square plus B square plus H square और यहाँ पे हो जाएगा 11 का स्क्वायर मतलब कितना हो गया 121 सेंटीमीटर। ठीक है, तो इनका स्क्वायर का टोटल भी आपको मिल गया। आपसे पूछा गया है total surface area of the cuboid क्या होगा, ये दूसरी इक्वेशन है मेरी। ठीक है, total surface area आपसे पूछा गया। अभी थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको केवल इतना सोचना है कि ऐसा फॉर्मूला देखें जिसके अंदर L square plus B square plus H square भी आ जाए और L plus B plus H भी आ जाए। तो इस तरीके से आपको दिमाग लगाना है और total surface area को निकालना है। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, आप अगर देखें तो L plus B plus H का जो स्क्वायर होता है दोस्तों, आपने बीजगणित में पढ़ा होगा, एल्जेब्रा में पढ़ा होगा कि x plus Y plus Z का स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है। तो उसका फॉर्मूला होता है दोस्तों x का स्क्वायर मतलब L का स्क्वायर, y का स्क्वायर मतलब b का स्क्वायर और z का स्क्वायर मतलब क्या हो गया, h का स्क्वायर हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे h का स्क्वायर लिख दिया मैंने। उसके बाद आता है हमारा two L B plus two B H plus two H L, ये हमारा पूरा फॉर्मूला होता है, ये वाला x plus Y plus Z का स्क्वायर का पूरा फॉर्मूला होता है। समझ पा रहे हो बात को, बहुत ट्रिकी सा है। आप यहाँ पे देखेंगे L plus B plus H क्या दिया हुआ है मुझे, 19 सेंटीमीटर दिया हुआ है। यहाँ पे मैं 19 को मेंशन कर दूंगा, इस वैल्यू को यहाँ पे पुट कर दूंगा। L square plus B square plus H square क्या है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 121 सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे उठा के क्या रख दूंगा, 121 रख दूंगा। अब देखिए बचा हुआ पार्ट अगर आप देखें तो इस टू को अगर कॉमन ले लिया जाए तो अंदर क्या बचेगा, L B plus B H plus H L बचेगा। और आपको पता है दोस्तों ये क्या है, आपको पता है ये क्या है, एरिया ऑफ cuboid है, सब टीएस है, total surface area of cuboid है। या बात करूं संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल किसका है, घनाभ का है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो 121 को इधर ले आएंगे तो 19 का स्क्वायर कितना होता है, आपको पता होना चाहिए 19 का स्क्वायर कितना होता है। जिसको भी नहीं पता भाई मल्टीप्लाई कर देता हूं आप लोगों के लिए। नाइन नाइन जा होता है एटी वन, वन गया, नाइन वन जा नाइन और कितना हो गया यहाँ पे एट, सेवनटीन हो गया। ठीक है, नाइन वन जा नाइन और एट कितना हो गया, सेवनटीन हो गया। और आप वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 19 आ जाएगा। तो वन और यहाँ पे आ गया 9 और 7 कितना होता है दोस्तों हमारा 16 हो गया, और यहाँ पे गया तो कितना आया 361। देखिए मैंने आपको हमेशा से कहा है 1 से 25 तक के सारे स्क्वायर्स आपको पता होने चाहिए। आपको अगर वर्गमूल नहीं पता तो आपको काफी दिक्कत आने वाली है, अगर क्योंकि कैलकुलेशन में आप टाइम वेस्ट कर देंगे वहाँ पे। 361 माइनस 121 आ गया और यहाँ पे क्या आया दूसरा दोस्तों, इसको मैं इधर ले आऊंगा 121 को तो ये माइनस का हो जाएगा और इक्वल में क्या आ जाएगा दोस्तों 2 into L B plus B H plus H L हो जाएगा। क्वेश्चन को शेयर कर देना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देखिए 121 से माइनस करेंगे ये तो अगेन मैं आपका कैलकुलेशन यहाँ पे इजी कर देता हूँ, बहुत सारी दिक्कत आपको नहीं आएगी कि क्या हुआ, कैलकुलेशन कैसे हो गई है, ये सारी चीजें यहाँ पे देखिए। 361 को मैं माइनस कर रहा हूँ किसके साथ, 121 के साथ माइनस कर रहा हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए 1 में से 1 गया 0, 6 में से 2 गया 4, यहाँ पे 3 में से 1 गया 2, तो क्या आ गया आपका 240 आ गया। और इसको अगर मैं आगे मेंशन करूं तो क्या आ जाएगा मेरा आंसर, फाइनल आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, मेरा फाइनल आंसर आ जाएगा घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल या टीएसए ऑफ cuboid जो है, total surface area of cuboid कितना आ जाएगा 240 सेंटीमीटर स्क्वायर। एक फॉर्मूले से डायरेक्टली अगर सॉल्व किया तो सिंपल तरीके से यहाँ पे क्या निकल के आ गया, फॉर्मूला बन गया और सीधा मैंने क्या कर दिया यहाँ पे माइनस कर दिया। फाइनल आंसर मेरा क्या आ गया, सीधा सीधा 240 आ गया दोस्तों। सॉल्व कर लेना इसको एक बार मेरे साथ के साथ, और अगर कोई भी डाउट आए, किसी भी तरीके का कोई डाउट आए तो इसको चेक कर लेना एक बार। तो जल्दी से इसको यहाँ पे फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे ट्रिक लगाया, कैसे यहाँ पे इस, ये वाली जो अपनी आइडेंटिटी है, ये जो फॉर्मूला, ये सूत्र है यहाँ पे अलजेब्रा का, उसको कैसे यूटिलाइज किया, कैसे यूज किया। और यहाँ पे मैंने घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल या बात करूँ total surface area of cuboid को निकाला। तो जल्दी से इसको चेकआउट करिए, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पर आपने ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा दोस्तों। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, उसको डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 को डिस्कस करेंगे जो आपका चैप्टर नंबर 16.1 का है। फटाफट से चेक करते जाइए मेरे साथ के साथ, हर एक चीज क्लियर हो जाएगी। इस टॉपिक में किसी तरीके का कोई भी डाउट नहीं रहने वाला है। तो आपको बोला गया room with square floor of side 6 metre contains 180 metre cube, find the height of the room. बहुत छोटा सा क्वेश्चन लेकिन बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे सिर्फ 6 मीटर की भुजा के वर्गाकार फर्श के कमरे में 180 घन मीटर है। क्या है यहाँ पे, ये 180 घन मीटर आपको दिया हुआ है, तो कमरे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे आपको जो जब भी अगर एयर की बात करेगा या किसी चीज की बात करेगा तो क्या होगा दोस्तों, Volume होता है। वो क्या होता है, Volume होता है। इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे जल्दी से देखिएगा, फटाफट से इसको चेक करेंगे। तो ये आया हमारे पास रूम विद स्क्वायर फ्लोर है आपका, उसकी साइड आपको दे रखी है, वो कितनी दे रखी है, 6 मीटर दे रखी है दोस्तों। और आपको 180 मीटर cube उसके अंदर क्या दिया हुआ है। अगर आप मुझे एक बात बताइए कि अगर आपको जो है, आपको एक साइड का जो स्क्वायर, आपका जो फ्लोर होता है, ये अपना cuboid होता है दोस्तों, इसके अंदर एक जो फ्लोर होता है हमारा, या मैं बात करूं रूम की, रूम में जो आपका फर्श होता है वो आपको कितना दे रखा है दोस्तों, a room with square floor, उसके अंदर स्क्वायर दे रखा है, वो स्क्वायर है, क्या है वो, एक स्क्वायर है। तो उसका मतलब क्या हो गया, अगर इसकी जो ये वाली साइड अगर 6 है तो ये वाली भी क्या हो जाएगी, 6 हो जाएगी। ये आपको बोल, बोला गया है कि जो आपकी फर्श है, जो आपकी यहाँ पे जो आपका बेस है, आधार है, वो क्या है, वो यहाँ पे स्क्वायर टाइप का है, तो क्या हो जाएगा, 6 मीटर भुजा उसकी दी हुई है वर्गाकार फर्श की, ठीक है। तो कमरे में 180 घन मीटर, तो कमरे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। अब देखो एल आपको पता लग गया है 6 है, ठीक है, 6 मीटर है। और अगर बात करूं मैं बी की तो वो भी आपको पता लग गया है 6 मीटर है, क्योंकि लंबाई इंटू चौड़ाई होता है दोस्तों, L into length into breadth ही होता है यहाँ पे। और एच हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना है और आपको Volume ऑलरेडी दे रखा है दोस्तों 180 मीटर cube. Volume of क्या दे रखा है, रूम, Volume ऑफ रूम क्या दे रखा है आपको 180 मीटर cube ऑलरेडी ही दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपको पता है Volume ऑफ cuboid क्या होता है, L into B into H किसके इक्वल आ गया, 180 मीटर cube के इक्वल आ गया। फटाफट से रिवीजन कर लो, फटाफट से सॉल्व कर लो। एच का वैल्यू क्या आ जाएगा, 180 के इक्वल इसको रख देंगे तो यहाँ पे आ गया एच का वैल्यू कितना आ गया दोस्तों, 180 अपॉन सिक्स इंटू सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फाइव जा थर्टी, तो कितना आ गया 5 मीटर। यहाँ पे क्या आ गई हमारी हाइट आ गई, और यही रूम की हाइट है और यही हमारा क्या हो गया आंसर हो गया दोस्तों। तो फटाफट से इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो आपने ये बहुत इजी क्वेश्चन है, आराम से इसको समझ लिया होगा, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा। आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन डिस्कस करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन जो है हमारा एट्थ क्वेश्चन है। एट्थ क्वेश्चन में देखिए क्या दिया हुआ है हमें। एट्थ क्वेश्चन आपको गिवन है यहाँ पे कि how many bricks are required to make a wall of dimension 44 metre long, 1.5 meter height and the 35 centimeter broad if dimension of one brick is 22 centimeter, 10 centimeter and 7 centimeter। आपको दिया हुआ है, हिंदी में भी लिखा हुआ है। सीधी सी बात है, कितनी ईंटों की आवश्यकता है, ब्रिक की आवश्यकता है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन बार-बार राजस्थान बोर्ड में एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे उसको डिस्कस कर लेते हैं। ईंटों की संख्या आपसे पूछी गई है। ईंटों की संख्या निकालने के लिए हमेशा एक जो आप सूत्र है, एक फॉर्मूला है, उसको लिख लीजिए कि अगर आपसे पूछा जाए नंबर ऑफ ब्रिक्स कैसे आएंगी, तो आप हमेशा याद रखना दोस्तों, आप क्या कर लेंगे, आप यहाँ पे निकाल लेंगे Volume ऑफ वॉल जो है वो आपने निकाल लिया, और यहाँ पे दूसरा पार्ट जो है आपका Volume ऑफ वन ब्रिक जो है वो निकाल लिया और दोनों को डिवाइड कर दिया, तो आपका क्या आ जाएगा दोस्तों, ये नोट डाउन कर लेना अपनी कॉपी में, आपका क्या आ जाएगा नंबर ऑफ ब्रिक्स, जो आपको ईंटों की आवश्यकता है अपना कंस्ट्रक्शन के लिए, अपने हाउस के लिए, मकान बनाने के लिए कितनी ईंटों की आवश्यकता होगी, वो यहाँ पे समझ में आ जाएगा हमें। तो Volume ऑफ वन ब्रिक और इसको किससे डिवाइड करना है, volume of wall upon volume of one brick कर देना है आपको, आयतन निकाल लेना है। अब आप यहाँ पे देखेंगे सारी डायमेंशन में लिख रहा हूँ, Volume ऑफ वॉल के लिए बात करेंगे सबसे पहले, आयतन की बात करेंगे, दीवार के आयतन की बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो क्या क्या चाहिए, Volume ऑफ वॉल के लिए हमें एल भी चाहिए, बी भी चाहिए और एच भी चाहिए। तो अगर आप एल की बात करें तो वो दिया हुआ है आपको 44 मीटर लॉन्ग, लेकिन आप देखेंगे सारी डायमेंशंस किसके अंदर है दोस्तों, सेंटीमीटर में है, और ये दो डायमेंशन है केवल, वो किसके अंदर है, मीटर के अंदर है। तो इनको क्या करेंगे, सबसे पहले सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, 100 से मल्टीप्लाई किया, कितना आ गया, 4400 आ गया दोस्तों, ठीक है। और वो भी किसके अंदर आ गया, सेंटीमीटर में आ गया। अगर बी की बात करूं तो वो कितना है यहाँ पे 1.5 मीटर आपको दिया हुआ है, उसको भी अगर आप 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, 150 सेंटीमीटर आ जाएगा। अगर एच की बात करें दोस्तों तो वो है हमारे पास 35 सेंटीमीटर, ऑलरेडी सेंटीमीटर में ये गिवन है। अगर बात करूं मैं Volume ऑफ, Volume ऑफ के लिए मुझे क्या, Volume ऑफ यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ब्रिक, वन ब्रिक के लिए मुझे क्या क्या वैल्यूज चाहिए होंगी उसको भी डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। तो उसके लिए मेरे को एल क्या दिया हुआ है, एल दिया हुआ है दोस्तों 22 सेंटीमीटर, बी क्या दिया हुआ है, वो दिया हुआ है दोस्तों मेरे को यहाँ पे कितना दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर। और आगे बात करूं अगर एच की तो वो कितना दिया हुआ है 7 सेंटीमीटर। पहले सारा डेटा लिख लो फटाफट से, यहाँ पे आपको नंबर ऑफ ब्रिक्स पता लग जाएंगी, सारी वैल्यूज आपके सामने है, उठा के पुट करेंगे तो Volume ऑफ वॉल कैसे लिखेंगे, L into B into H करके लिखेंगे और फटाफट से आपको सारी बात जो है यहाँ पे समझ में आ जाएगी। तो सारी वैल्यूज को पुट करूंगा नंबर ऑफ ब्रिक्स को निकालने के लिए। तो नंबर ऑफ ब्रिक्स निकालने के लिए क्या करूंगा, यहाँ पे Volume ऑफ वॉल को लिखूंगा, वो होगी मेरी L into B into H, तो वो कितना आया 4400। इसको थोड़ा नीचे लिख लेते हैं, इससे आपको क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे अगर आप देखें नंबर ऑफ ब्रिक्स निकालने के लिए तो 4400 हो गया एल इंटू बी कितना है 150 इंटू एच कितना है 35, और डिवाइड कर देंगे किसके साथ, Volume ऑफ वन ब्रिक के साथ, तो कितना आया वो 22 इंटू टेन इंटू सेवन। फटाफट से देख लो यहाँ पे। अब यहाँ पे जो भी इसको सॉल्व करेगा फटाफट से क्या निकल के आ जाएगा, नंबर ऑफ ब्रिक्स निकल के आ जाएंगी। तो इसको यहाँ पे देखिए 0 से 0 कैंसिल आउट हो गया, और अगर बात करूँ सेवन फाइव से क्या हो गया 35 हो गया। आगे और सॉल्व कर सकते हैं क्या इसको, नहीं कर सकते, तो यहाँ पे इसको सॉल्व कर सकते हैं, ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर हो गया, 200 आ गया हमारे पास यहाँ पे। अगर आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ गया हमारे पास फिफ्टीन फाइव से कितना होता है दोस्तों, ये होता है हमारे पास 75 होता है, और इसको अगर 200 के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 15,000 आ जाएगा। 15,000 ब्रिक्स की आपको क्या है दोस्तों रिक्वायरमेंट है आपको वो वॉल बनाने के लिए। तो 15,000 आपका क्या हो गया, आंसर आ चुका है। तो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। दोनों बात बता दी मैंने कि L into B into H भी आपका निकल जाएगा यहाँ से, L into B into H आप निकालेंगे Volume ऑफ वॉल के लिए, Volume ऑफ वन ब्रिक के लिए आयतन आप एक, एक ईंट का निकाल रहे हैं, आयतन आप दीवार का निकाल रहे हैं, दोनों को आपने किस में रख दिया दोस्तों, रेशो में रख दिया, तो आपका फाइनल आंसर क्या आ गया, 15,000 ब्रिक्स आ गई। कैसे यहाँ पे डिवाइड करके सॉल्व किया, सिंप्लीफाई किया, आंसर आ गया 15,000। स्क्रीनशॉट ले लो, नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे अगले क्वेश्चंस की। तो आपने यहाँ पे, यहाँ पे इसका पूरा स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं अगली क्लास, क्लास में हम बात करेंगे 9 से 12 तक का, तो आपका पूरा का पूरा 16.1 जो इस बार के लिए सिलेबस में है वो कंप्लीट हो जाएगा, और आपको कहीं पे भी टोटल जो आपका Surface Area and Volume का टॉपिक है उसमें कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपको ये क्लास पसंद आए तो क्लास को लाइक जरूर कर देना और यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कमेंट करके बताना क्लास का कौन सा पार्ट अच्छा लगा। आप पहले ही बहुत प्यार दे रहे हैं तो जल्दी से जाइए, अपना सपोर्ट बनाए रखें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब हम डिस्कस करेंगे 9 से 12। Thank you so much.